एक प्रश्ण जो आपने किया था उसका उत्तर इस कथा में चल रहा है नंदी बना जो प्रश्ण आपने तीसरा करा है उसका उत्तर इस कथा में चल रहा है कि आप कहते हो कि मंदिर से जाते हैं समय नंदी के कानों में कहकर चले जाओ बेटी है बेटी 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 बहुत सुन्दर प्रिश्ण है आपके बहुत भाव से और अनन से आपने करा जन्मानस के कल्यान के प्रिश्ण है यह केवल आपके लिए नहीं है यह सब के लिए इत्ते जोड़दार प्रिश्ण है जो गल्टी भी करते होंगे तो उसको सुधार साथ आपने कहा कि नंदी के कानों में कहना चाहिए लोग हसते हैं कहते हैं बता हुँ नंदी के कानों में बगवान को कहना चाहिए वैसे तो हम आपको एक बात बता दें कि दुनिया के लोग किसी दूसरे धर्म की कभी हसी नहीं उडाते दुनिया के लोगों को दूसरे का धर्म अच्छा लगता है दुनिया के लोग सबसे ज़्यादा हसी उडाते हैं तो हमारे सवनातन धर्म की ही उडाते हैं और जिक खुद उडाते हैं दूरा औराने वला नहीं होता दूर के ड्छोल हमें समझ में आते हैं उसका धरम हमें समझ में आ गया उनके दर्म कितना अनन हमें दूसरे के धर्म में लग रहा है और हमारा सनातन धर्म हम को बुरा लगता है हमारे सुनातन दर्म हमें बुरा लगने लगा अरे भाई लोग करते हैं कि नंदी के कान में करते हो ये कोई हमारे पुराणों में या सास्त्रों में लिखा है भगवती बेन साहू आपको धन्यवाद देना चाहूंगा और एक बात कहना चाहूंगा जितनी भी शुमहा पुराण के अंतरगत चाहे उपाय जो बताये जाते हैं कि बेलपत्री ये से चड़ाना, काली मिर्चे ये से चड़ाना, चावल ये से चड़ाना, धतूरा का क्या महत्व है शमी के पत्ते का क्या महत्व है, बेलपत्री के पत्ते का क्या महत्व है ये जित्ती भी बाते बताई जाती है ये सब पुरान के अंतरगस से बताई जाती है अब दुनिया के लोग इसको चाहे तोटका कह दें चाहे दुनिया के लोग इसे टोना कर दें पर पुरान से हट कर कुछ नहीं और आप लोगों को अगर बोला है कि नंदी के कान में केकर वगवांग संकर की मन में बात पोचे तो ये क्यों कहा तो ये भी हमारी श्यू महापुराण में लिखा है जलंधर के चरीत्र में बोई आप से कहे कि नंदी के कान में बोलने से क्या होता ये ये जलंधर का चरीत्र कह रहा है कि मापार्वती जी का हस्त कमल पकड़ कर जलंदर लेकर जाने लगए ब्रंदा का पती लेकर जा रहा है तो बगवानी की वक्ती में लीन रहती थी उसको तो जलंदर को सबसे ज्यादा तकलिफ थी नरहेंड से पर शिव के पास आ क्योंकि इल्षा प्रवती अभी कथा में कहा कोई-कोई ऐसा होता है जिसको तुमसे बेर नहीं होता तो भी अंदर से इल्षा जाती है कोई-कोई ऐसा होगा जिसको अंदर से इल्षा जाती है अपने आप अपने अपने अंदर से इल्षा जाती है उसका कोई बेर और इल्षा जाने, बीतर से जाज़ागा, ना आप उससे मिले हो, ना कभी वो आप उसके सामने बेटे हो, कई लोग किसी ना किसी की बुराई करते हैं, तो हम लोग पूज भी लेते हैं, क्यों साब, उनसे मिलकर आयो के तुम कभी, नहीं मिलकिया, कभी उनका सामना हुआ, नहीं हुआ, तो फिर बुराई के और एक ने कर दी थी इसलिए हमारे ध्यान में था तो हमने भी घर दी लो वो कुमा में डूपके मरेगा तो तू भी मरेगा गार नहीं नंदी सामने बेठा गणेग जी को मालूम पड़ गया कार्थी के को मालूम पड़ गया मा भार्वती जी का हास्त कमल जलंधर ने पकड़ लिया और लेकर चला मालूम पड़ गया तब नहीं रहा गया गणेजी को प्रोद आगया और गणेजी महराज आए शिव जी को जगाने लगे पिता जी पिता जी पिता जी घर कर जगाए उठो पिता जी पिता जी उठीए पिता जी जागिए पिता को जगा रहे हैं बगवाण शंकर नहीं थे तब में ली थे क्या करें हम जलंधर के पास में इतना बल है इतना बल है और पिता की आगया नहीं होगी तो हम कैसे मार देंगे इसको मारने को तो मार दें मा ने आगया करी थी कि जलंधर उसको तार का सुर को मार दो तो कारती कि ने तार का सुर को मार देंगे शिवजी की आगया नहीं तो हम इसको कैसे मारें क्या करें सब कुछ गणे जी ने देख लिया शंकर जी के ऊपर बहुत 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 प्रातन करकर देख लिए पर शंकर जी नहीं जागे तबाकरी में विनायक ने गणेश ने जितनी लोग आस्था चेनल पर कता बात को याद रखना कि नंदी के कान में कहने से क्या होता है वो ये इस कथा से सीख लेना आखरी में गणेश जी को लगा किसको कहूं संकर जी भी तप में है नंदी भी तप में है मैं किसको कहूं जिनायक गए है सीख है अब नंदी के पास में है नंदी भी तप में लीन थे शंकर जी की और मुक था शंकर जी की और मुख था गए और जाकर तुरंग विनायक ने नंदी के कानों में जाकर कहा नंदीश्वर मैया का हाथ पकड़ कर जलंधा लेकर जा रहा है पिता जी तप में लीन है करपा करिये ना बस केवल नंदी के कान में कहा गणे जी दूर हट गए नंदी के कान में कहा संकर जी के नेतर गुल गए शिवजी के नेतर गुल गए दियांदेना जरा इस चुमहापुरान की आशुट को छो कता यहां कहीं जारही है यह कता पहले के चरीत्रों में सुनने को नहीं मिली होगी जराद ध्यांदेना इस संबाद पर जितने लोग आस्था चैनल पर जितने फेज़बूर्ट पर सुन रहे हैं सनातन धर्म की हसी उड़ाने वाले कह देते नंदी के कान में कहने से क्या होता है नंदी के सामने चाकर बोलने से क्या होता है नंदी के पास बेट कर बोलने से क्या होता है नंदी के पास बेट कर संकर जी का मात दिदार करने से क्या होता है दर्शन करने से क्या होता है वो अच्छे से समझ लेना हो जो लोग सनातन धर्म पर उंगलियां उठाते है वो अच्छे से समझ ले इस बारत को क्या होता है नंदी तप में लीन शिव जी तप में लीन शिव नहीं उठ रहे बिनायक ने नंदी के कानों में जाकर कर दिया नंदी के कानों में जाकर कहा नंदी के नेत्र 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 किसके खुले जम के बोलो महादेव के खुले शिवजी के खुले ये मन का तारगा नंदी शंकर की अराधना कर रहे थे शिव अपनी भक्ती में डूबे थे, यहां कहा, यहां पहुंचा, जो दिल में था, उस तक बात पहुंच गई, नंदी के दिल में शिव थे, तुम कहे, नंदी में चंकर तक बात पहुंचा दी, कि वह शू्तर जो बंदा था, दिल से दिल तक हो पहुच गया वह सूतर जो दिल से दिल तक हो भाधा है मनसे बंदा हुआ था खबर वहां तक पहुच गई